नमस्ते दोस्तों, आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ और सभी का स्वागत है। और आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड rasamalai. तो चलिए अब हम बनाने चलते हैं।
अब हम कढ़ाई में मिट्टी का लेप लगा लेते हैं। लेप लगा लेने से कढ़ाई का काला जल्दी से निकल जाता है और धोने में भी आसानी होता है। अब मैं चूल्हे में आग जला लेती हूँ और उसके ऊपर लकड़ी को, को रखते जाती हूँ। आग अच्छे से पकड़ लिया है। अब मैं कढ़ाई रखती हूँ। कढ़ाई अब मैं उसमें दूध डालती हूँ। यह हमारा भैंस का दूध है। भैंस का दूध बहुत ही गाढ़ा होता है और जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। अब मैं इसको गर्म होने देती हूँ। हमारा दूध गर्म हो रहा है। देखिए, अब हमारे दूध में अच्छे से उफान आने लगे हैं और अच्छे से गर्म हो रहा है। अब मैं इसको अच्छे से चलाऊँगी ताकि ये नीचे पकड़े ना और इसको अच्छे से चलाते रहूँगी और किनारे से निकालते जाऊँगी। जब तक हमारे दूध गर्म हो रहे हैं, मैं इलायची छील लेती हूँ और इसको कूट लूँगी। इलायची हमारा छिल गया है, अब मैं इसको कूट लेती हूँ। हमारे इलायची कूट गए हैं। अब मैं बादाम को काट लेती हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में और बीच बीच में दूध को चलाते रहूँगी। किनारे में देखिए मलाई चिपका है, उसको मैं निकालते जाऊँगी। हमारा दूध अब धीरे धीरे गाढ़ा हो रहा है। अब मैं इलायची डाल देती हूँ, बादाम को भी डाल देती हूँ और इसको चला लेती हूँ।
अब मैं इसमें चीनी भी डाल लेती हूँ। आपको जितना पसंद आए मीठा उतना डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा अपने पसंद के ऊपर डाल सकते हैं। और अच्छे से चला के मैं चीनी को घुला लेती हूँ। और हमारा दूध अब गाढ़ा हो रहा है। मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैं थोड़ा और डाल लेती हूँ। अब हमारे दूध देखिए अच्छे से गाढ़े हो गए हैं। अब मैं इसको उतार लेती हूँ। और उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। जब तक मैं ब्रेड को कट कर लेती हूँ। मैंने ब्रेड को निकाल लिया है, अब इसको कट कर लेती हूँ। ब्रेड के चारों किनारों को मैं पहले काट लूँगी। अब मैं पीस से ब्रेड के दो हिस्से कर लेती हूँ और ये ट्रायंगल शेप का बन गया। ऐसी करके मैं सारे ब्रेड को कट कर लेती हूँ और अब हमारे दूध भी ठंडे हो गए हैं। हम एक साथ भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको तीन अलग अलग कटोरे में निकाली हूँ। अब मैं इसमें खाने का कलर मिलाऊँगी, क्योंकि 26 जनवरी है तो हमारे झंडे का कलर तीन रंग का होता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसे तीन कलर में बनाऊँ। ये है केसरी कलर, ये है हरा कलर। अब मैं इसको अच्छे से मिला लेती हूँ और इसे भी दूसरे चम्मच से मिला लेती हूँ। मुझे थोड़ा कम लग रहा है, मैं थोड़ा और डाल देती हूँ और अच्छे से मिला लेती हूँ। देखिए कितना सुंदर कलर आया है।
इसमें भी थोड़ा सा डाल देती हूँ। इसका कलर भी सुंदर आ गया है। अब मैं इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। अब मैं इसमें एक एक करके ब्रेड को डुबा दूँगी। पूरे दूध में एक साथ भी मैं पूरे ब्रेड को मिला सकती थी, लेकिन मैंने अलग अलग मिलाया है। और जो दूध बचा है उसमें और जो बचे हैं ब्रेड उसको डाल दूँगी बाद में। अच्छे से मैं डुबा देती हूँ ताकि ताकि हमारे ब्रेड अच्छे से डूब जाए और भीग जाए। यह ब्रेड रस rasamalai खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। बच्चे और बड़े, बड़ों को सभी को अच्छा लगता है। आप भी बना के देखिएगा। अब मैं इसको बादाम से सजा लेती हूँ। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और घंटी को दबा दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके नोटिफिकेशन बॉक्स पे आ जाए।